Aloo phaliyan recipe ऐसे बनाएं कि ना खाने वाले भी रोटियां मांगते रह जाएं। अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं Dua और आज मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूं aloo phaliyan recipe. इंशाल्लाह इस तरीके से aloo phaliyan बनाएंगे तो सब खाएंगे। आपने सिर्फ बनाने का थोड़ा सा तरीका चेंज करना है जिससे ये बहुत टेस्टी बनेगी इंशाल्लाह। तो चलें aloo phaliyan recipe शुरू करते हैं। एक कढ़ाई ले लें, उसमें आधा कप तेल डाल दें। तेल हल्का सा गर्म होगा तो उसमें एक चाय का चम्मच साबुत सफ़ेद ज़ीरा डाल देंगे और इसको कुछ सेकंड के लिए हमने कड़कड़ाना है ताकि इसका अच्छा सा फ्लेवर निकले। ज़ीरा फ्राई करने के बाद इसमें दो दरमियानी साइज़ के प्याज काट के डाल देंगे और प्याज़ों को हमने हल्का सा गोल्डन ब्राउन करना है। प्याज़ों का हल्का सा कलर चेंज हो गया है, आप देख सकते हैं। अब इसमें हम डाल देते हैं तीन से चार, ये मैंने आलू लिए थे, इसको मैंने क्यूब्स में काट लिया है, ये डाल देते हैं। आलूओं को अब प्याज और जीरे के साथ अच्छे से फ्राई करेंगे तकरीबन पाँच से सात मिनट तक। आलू ऐसे फ्राई करने से वो अंदर से फीके भी नहीं रहते और ऊपर से भी वो अच्छे से क्रिस्पी हो जाते हैं। चैनल पे न्यू है तो चैनल को जल्दी से सब्सक्राइब कर लें और सब्सक्राइब के बटन के साथ जो बेल का आइकन है उसे भी ज़रूर दबाएं। अब इसमें एक खाने का चम्मच चॉप्ड लहसुन डाल देंगे। अगर आप चाहें तो इसमें लहसुन का पेस्ट भी डाल सकते हैं, लेकिन वो बिल्कुल फ्रेश होना चाहिए। फ्रिज में पड़ा हुआ लहसुन का पेस्ट आपने इस्तेमाल नहीं करना है। आलू आप देख सकते हैं अच्छे से फ्राई हो चुके हैं। अब इसमें दो दरमियानी साइज़ के टमाटर काट के डाल देते हैं और टमाटरों को हमने अब अच्छे से फ्राई करना है इतना कि ये सॉफ्ट हो जाएं। phaliyan आपकी सेहत के लिए बहुत ही ज़्यादा फ़ायदेमंद होती हैं। कोशिश करें सब्जियों का इस्तेमाल अपनी डेली रूटीन में लाजमी करें और aloo phaliyan recipe ये तो बहुत ही झटपट तैयार हो जाती है। आप देख सकते हैं टमाटर सॉफ्ट हो चुके हैं। अब इसमें कुछ मसाले डाल देते हैं। आधी चाय का चम्मच हल्दी पाउडर, डेढ़ चाय का चम्मच पिसी लाल मिर्च, एक खाने का चम्मच पिसा हुआ धनिया और एक चाय का चम्मच भुना कुटा ज़ीरा, एक चाय का चम्मच नमक डालकर इन सब चीज़ों को अच्छे से भूनना है। और अगर आपका मसाला नीचे से लगे तो थोड़ा सा पानी भी डाल लें, लेकिन दो से तीन मिनट तक इस मसाले को अच्छे से भूनें ताकि इसका कच्चापन जो है वो ख़त्म हो जाए। मसाला अच्छे से भुन गया है। अब इसमें phaliyan काट के डाल दें। आपकी अपनी चॉइस है कि आप इसे छोटी साइज़ में काटें या दरमियानी साइज़ में काटें। अब इसे अच्छे से हमने मिक्स कर लेना है। तकरीबन दो से तीन मिनट तक अच्छे से हमने फलियों को भी भूनना है। बहुत ही सिंपल मसाले हमने इसमें शामिल किए हैं। आप देखेंगे कीमे से ज़्यादा मज़ेदार ये aloo phaliyan recipe बनकर तैयार होगी। फलियों को हमने अच्छे से मिक्स कर लिया है। अब इसमें आधा ग्लास पानी डाल देते हैं क्योंकि आलू भी गलेंगे और phaliyan भी गलेंगी। इसे कवर कर देंगे तकरीबन दस मिनट के लिए मीडियम टू लो फ्लेम पे, ताकि ये अच्छे से गल जाए।
दस मिनट के बाद कवर हटाते हैं। माशाल्लाह से aloo phaliyan recipe बिल्कुल तैयार है। इसमें थोड़ी फ्रेशनेस देने के लिए थोड़ा सा हरा धनिया और हरी मिर्ची काट के डाल दें और फिर आपको डिश आउट करके दिखाते हैं। सिंपल घर के मसालों के साथ तैयार होने वाली बहुत ही झटपट aloo phaliyan recipe आज मैंने आपके साथ शेयर की है और आप भी इसे ज़रूर ट्राई करें और कमेंट सेक्शन में अपना फीडबैक दें। वीडियो पसंद आए तो उसे लाइक करें, शेयर करें। इसी के साथ इजाज़त चाहती हूँ। अपना ढेर सारा ख्याल रखिएगा, दुआओं में याद रखिएगा। अल्लाह हाफ़िज़।